हेलो फ्रेंड्स, तब्बू किचन में आपका स्वागत है। आज हम आपको बनाना सिखाएँगे पालक के पराठे। तो सबसे पहले हम एक बाउल आटा लेंगे और उसमें ऐड कर देंगे नमक और थोड़ी सी लाल मिर्च। उसके बाद हम उसमें जो हमने पालक पीस लिया था उसे हम उसमें मिला देंगे अच्छे से और उसका एक बहुत ही अच्छे से आटा गूँथ लेंगे। देखिए हमने आटा गूँथ कर तैयार कर दिया है। उसके बाद हम बनाएँगे लोई और उसे बेल कर बना देंगे रोटी। इस रोटी में हम मिला देंगे थोड़ा सा घी। घी लगाने से जो हमारा पराठा है वो बहुत ही सॉफ्ट बनता है और हम इसे ट्रायंगल का रूप दे देंगे। इसे हम बेल कर तैयार कर देंगे। तवे को हमने गरम कर लिया है और अब इस पर हम अपने पराठे को सेक लेंगे। हमारा पराठा एक तरफ से सिक चुका है, अब हम इसे दूसरी तरफ से पलट देंगे और इसमें भर भर कर घी लगा देंगे। घी ज़्यादा ही लगाएँ ताकि आप और भी तंदुरुस्त हो जाएँ। अब हम इसे दूसरी तरफ से पलट देंगे ताकि ये अच्छे से सिक जाए और हमारा पराठा कहीं से भी कच्चा ना रहे। हमारा पराठा सिक चुका है अच्छे से। इसे दबा दबा कर सेक लें और ये कच्चा नहीं रहना चाहिए। देखिए हमारा पराठा कितना अच्छे से सिक चुका है। इसके बाद हम दूसरे तरीके से पराठा बनाएँगे। आपके जैसा मन करे आप उस तरीके से पराठा बना सकते हैं। इसे हम एक तरफ से फोल्ड कर देंगे, फिर दूसरी तरफ से फोल्ड कर देंगे, अच्छे से दबा देंगे, फिर तीसरी तरफ से फोल्ड कर देंगे, फिर इसका चौथा कोना हम फोल्ड कर देंगे और इसे अच्छे से दबा देंगे। इसके चारों कोनों को बराबर कर देंगे और इसे बेल कर इसकी हम रोटी बना देंगे। ये नए नए शेप के पराठे बच्चों को बड़े अच्छे लगते हैं, इसलिए इनको अलग-अलग तरह की शेप देना बच्चे बहुत पसंद करते हैं। इसमें भी भर भर कर आप घी लगा दीजिए। देखिए हमारा पराठा कितना अच्छा सिक चुका है और ये फूल भी रहा है। आप जब पराठे के अंदर घी लगाते हो तो उससे पराठा बहुत ही सॉफ्ट बनता है और खाने में बहुत ही आसानी होती है। ये नुस्खा आप मेरा हमेशा याद रखना और ट्राई भी करना कि पराठा फिर उसके बाद बहुत ही नरम सिकेगा और खाने में बहुत ही सॉफ्ट लगेगा। देखिए हमारा पराठा कितने अच्छे से सिक चुका है। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। देखिए अब हमारे पराठे का फाइनल लुक। ये अब खाने के लिए तैयार है। आप इसे रायते या अचार के साथ सर्व कर सकते हैं और एक बार ये पराठा ज़रूर बनाइए, आप बार-बार बनाएंगे। Thank you.